फ्रेंड्स, आंवला दीपदान कार्तिक मास के पाँच दिन करने से आपको सोना दान करने जितना फल मिलता है। कार्तिक मास में आंवले के दीपक कैसे बनाएँ और कहाँ पर दान करें, कितनी मात्रा में दान करें, जिससे हमें पूरा फल मिले और किन किन सामान की हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो मित्रों, सबसे पहले आप आंवले ले लीजिए। आंवलों की संख्या आप पाँच, सात, नौ, ग्यारह, पंद्रह, सत्रह, इक्कीस इस तरह से रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने सात आंवले लिए हैं। आंवले ऐसे होने चाहिए जो बिल्कुल साफ़ हों, उनके ऊपर कोई निशान नहीं होना चाहिए। साथ में तिलक लगाने के लिए सिंदूर ले लीजिए, कुमकुम ले लीजिए और फूल बाती। ये देखिए फूल बाती होती हैं जो खड़ी हो जाती है। मैंने घी में भिगो ली हैं। आप घी में, तेल में, किसी भी चीज़ में भिगो सकते हैं। और थोड़े से तिल ले लीजिए, क्योंकि तिल से ही इनकी पूजा की जाती है। हम एकादशी पर भी जो दीपदान करते हैं उसमें खील या चावलों का प्रयोग नहीं करेंगे, सिर्फ तिल का ही प्रयोग करेंगे। तो थोड़े से तिल ज़रूर ले आएँ। तिल हर पूजा में यूज़ करना, प्रयोग करना बहुत ही शुभ होता है। साथ में एक जल का लोटा ले लीजिए मिनसने के लिए, शुद्ध जल, और एक प्लेट ले लीजिए। और अब हम बताते हैं कि आंवले के दीपक आपको कैसे बनाने हैं। तो मित्रों, पहले तो एक आंवला लेकर देख लीजिए कि अच्छे से कहाँ पर खड़ा हो रहा है। अगर ऐसे खड़ा हो रहा है तो ऐसे बना लीजिए, अगर ऐसे खड़ा हो रहा है तो ऐसे बना लीजिए। इस तरह से बैलेंस बना के करना है, ऐसा ना हो कि बैलेंस ना बन पाए। और उसके बाद आपको लेना है चाकू। चाकू से ऊपर का ये जो पार्ट है इसके अंदर हमें खोखला बना लेना है और इसको ऊपर से ऐसे करके काट लेना है। इसमें जितना हो सके स्पेस बना लेना है जिससे हमारी फूल बाती आसानी से खड़ी हो जाए। ये देखिए, इस तरह से हम थोड़ी सी इसके ऊपर से जितना हो सके आराम आराम से हाथ बचाकर आपने काट लेना है। ये देखिए, इतने इतना सा ही स्पेस बनेगा और इसी के अंदर हम अपनी फूल बाती को आराम से खड़ा कर सकते हैं। कहा जाता है आंवला दान करना और आंवले के दीप दान करना आंवला नवमी पर तो है ही शुभ। आप आंवला नवमी पर, देव उठनी एकादशी पर कभी भी दान कर सकते हैं। इसी तरह से मैं ये सभी आंवलों में ऊपर थोड़ा-थोड़ा सा निकाल लेती हूँ और दीपक का स्थान बना लेते हैं। इन आंवलों को आप एक रात को भी काट कर रख सकते हैं अगर सुबह समय नहीं है। करते हैं पूजा कैसे करनी है, तो कोई भी साफ़ सुथरी नई प्लेट ले लीजिए या कोई बर्तन ले लीजिए गहरा सा, उसके ऊपर सात्विक बना लीजिए, क्योंकि हम कोई भी पूजा करते हैं तो सात्विक के बिना हमारी पूजा कंप्लीट नहीं होती। तो सबसे पहले हम गणेश जी का आह्वान करके यहाँ पर छोटा सा सात्विक बना लेंगे।
सात्विक बनाकर मित्रों, सात्विक को बंद करना भी बहुत ज़रूरी होता है। सात्विक के दोनों तरफ़ दो दो लाइनें ज़रूर लगाएँ। अब फ्रेंड्स, हम अपने सभी दीपकों के ऊपर एक एक तिलक ज़रूर कर लेंगे। रखने के बाद तिलक नहीं हो पाएगा। तो ये देखिए, हमने सभी दीपकों के ऊपर तिलक कर लिया है अच्छे से।
घी में भिगोई हुई बाती हम इसके अंदर लगा देंगे।
दीपदान का सही समय है ब्रह्म मुहूर्त और शाम के समय ही आपको दीपदान करना है अंधेरे में।
बाद हमें थोड़े थोड़े से तिल लेकर अपने सभी दीपकों के ऊपर थोड़े थोड़े डाल देने हैं। और ये देखिए, और उसके बाद जो भी आपके पास फूल हैं वो चढ़ा दीजिए अगर चढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि हर पूजा में फूल का चढ़ाना भी बहुत अच्छा होता है। तो मैं सभी दीपकों के ऊपर एक एक फूल भी अर्पित कर दूँगी।
उसके बाद मित्रों एक जल का लोटा लेना है और थोड़ा सा हाथ में जल लेकर इसके ऊपर से दो बार हमें घुमाकर मिनस देना है और हाथ जोड़ देने हैं। हे कार्तिक के ठाकुर, हमारा दीपदान स्वीकार करें जो हमने आपके निमित्त तुलसी माता के आंवले के वृक्ष के नीचे, पीपल के नीचे और जहाँ पर भी आप जलाना चाहते हैं वहाँ पर सात जगह आपको इस दीपक को दान करना है। इससे सोना दान करने जितना फल मिलता है। और अब आपको अपने दीपकों को जला लेना है। हमारे सात आंवले के दीपक अच्छे से जल चुके हैं। अब हम इन्हें कहाँ पर जलाना है मित्रों? सबसे पहला दीपक हमें विष्णु भगवान जी के सामने, दूसरा तुलसी माता के सामने, तीसरा आंवले के वृक्ष के नीचे, चौथा पीपल के वृक्ष के नीचे, पांचवा आकाश दीप दान करना है, छठा आपको किसी भी पवित्र नदी के पानी वाले स्थान पर जला दीजिए। सातवां दीपदान आप किसी भी मंदिर में ज़रूर करें। मंदिर आपके घर के आसपास जो भी है वहाँ पर करें, नहीं तो आप अपने घर के मेन गेट पर सातवां दीपदान दान कर सकते हैं। इस तरह से मित्रों कम से कम सात दीपदान तो आप आंवला नवमी पर या दसवीं पर, एकादशी पर, कार्तिक के आखिरी पाँच दिनों में कभी भी कर सकते हैं। इस इन दीपदान को करने से सोना दान करने जितना फल मिलता है। कहा जाता है अक्षय दीपदान है आंवले के दीपदान, जिसका पुण्य हमेशा बढ़ता ही रहता है, कभी भी कम नहीं होता। इससे आपको कार्तिक स्नान का पूर्ण फल मिलता है। मित्रों, आपको आंवला दीपदान बनाने की और आंवला दीपदान से संबंधित यह सब जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें। कमेंट बॉक्स में जय कार्तिक के ठाकुर अवश्य लिखें।